नमस्कार दोस्तों मैं लाइब्रेरी स्टुडी पिद्गौर हमारी यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है आप लोग थमनिल देखकर समझी गया होंगे कि मैं इलाबाद हाई कोट आरो और ए आरो के रिजल्ट के बारे में चर्चा करना चाहता हूँ आरो और ए आरो का एक्जाम 10 दिसंबर से लेगे 20 दिसंबर के बीच में संपन हुआ था और इसका अप्लिकेशन जो स्टार्ट हुआ तो 17 अगस्त से हुआ था इलाबाद हाई कोट आरो और ए आरो में आरो की वेकेंसी 46 और ए आरो की वेकेंसी 350 पदों के लिए विज्ञापन की निकाला गया था पिछले एक दिन पहले इलाबाद हाई कोट ने आरो और आरो और और शी अ की रिजल्ट's जारी किया जिसमें रिजल्ट't में देखते हुए इसकी cut-off कभी पता नहीं चल पा रहा है इसकी cut-off बहुत हाई गई है और इसमें धांदली के आरोप लग रहे हैं जैसे इलाब बाद हाई कोट के आरो और ए आरोप वेकेंसी में पहले भी धांदली के आरोप लगते रहे हैं इसमें पारदर्सिता लाने के लिए इस बार इस वेकेंसी का टेंडर NTA को दिया गया था मगर इसमें पारदर्सिता क्या इस बार की वेकेंसी की जैसे सारी सीटे भी गई हूँ किसका सेलेक्शन हुआ यही नहीं पता चल पा रहा है इसमें बहुत से लोग ऐसे सिलेक्ट हो गए हैं जिनके पेट में 16 से 20 नमबर के बीच हैं और इसमें अलाबाद हाई कोट आरो ए आरो में 192,193 दोसो रिटन एक्जाम में हैं आप देख सकते हैं जैसे कि ये हैं हमारे दीपक कुमार इनके रिटन में 192 नमबर और टाइपिंग में 47 नमबर हैं टोटल इनके नमबर 249 हैं और इनके अभी कुछ महीने पहले जो पेट का एक्जाम हुआ था उसमें इनके 14 नमबर आए थे पता नहीं उन्हें चार महीने में इतना बड़ा क्या कमाल कर दिया कि 192 नमबर लाने में सफ़ा लो गए खेर ये अकेले ही नहीं हैं ऐसे बहुत से लोग हैं आप ये देख सकते हैं मनोच कुमार यादो इनके पेट में जो 16 नमबर आये थे और इनके आरो यारो उग्जाम में रिटर्ण में 200 में से 194 नमबर लाए गए तो इससे इस पस्ट होता है कि इसमें बहुत बड़े इस तरपा धानली हुई है और दोस्तों हम सभी लोगों को मिलकर इस धानली के खिलाफ आवाज उठानी पड़ेगी हमारे कुछ यूट्यूबर्स दोस्त वहाँ पर लगातार जाकर धरना के लिए सबसे संपर्क करना चाहते हैं तो सभी लोग इसके लिए एक डेट डिसाइट की जाएगी और उसके बाद वहाँ पर धरना किया जाएगा क्योंकि अभी तक जिन एकजाबों में हम लोगों ने बोर्ड के खिलाफ धरना दिया या कुछ भी किया है उसमें हम लोगों की बात मानी नहीं गई है और पुलिस को दोर्ड लाठी चार्ज भी कराया गया है तो दोस्तों जैसे ही इसकी डेट डिसाइड होगे धरने के लिए हम आपको बताएंगे और इसमें सभी को मिलकर साथ में आवाज उठानी पड़ेगी एक के करने से कुछ नहीं होगा वरना इसी तरह पैसे देकर लोग सेलेक्ट होते रहेंगे हम लोग यहीं पर पढ़ाई करते रहेंगे और अगर इसी तरह करना है तो अगली बार फॉर्म भरने से पहले आप भी अपने पास 20-20 लाक रुपए रख लीजेगा तब फॉर्म भरिएगा ठीक है दोस्तों जैसे भी कुछ पता चलता है आपको चैनल के माध्यम से बताया जाएगा धन्यवाद आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक आप सब्सक्राइब करें धन्यवाद